नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के कन्या राशि के दिन के राशिफल की, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 13 मई 2022 शुक्रवार का दिन है और वैशाख मास शुक्ल पक्ष आज द्वादशी तिथि और नक्षत्र है हस्त। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर ग्यारह बजकर सैंतीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के बत्तीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह है पाँच बजकर सैंतीस मिनट पे और चंद्रमा की स्थिति रहेगी कन्या राशि पर, यानी कि आपके स्वयं की राशि पे चंद्रमा गोचर कर रहे हैं। और आज के जो अशुभ समय होगा वह तकरीबन सुबह सात बजकर सैंतीस मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत न करें तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के कन्या राशि के दिन के राशिफल की, और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। कन्या राशि के जातकों, आज आठ बड़ी खुशखबरी मिलेगी, क्योंकि आज के दिन विशेष रहेगा। आज आपको करियर में बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी, बिजनेस व्यापार में, घरेलू जीवन में बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी। आज आपके करियर में उच्च पद की प्राप्ति, प्रमोशन के रूप में पहली बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी। कन्या राशि के जातकों आज कारोबार का विस्तार करेंगे, साथ ही साथ आज महत्वपूर्ण लाभ देखने को मिलेगा। करियर से संबंधित कोई बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी, बड़े अधिकारियों का सपोर्ट प्राप्त होगा, उच्च अधिकारी आपके कामकाज की प्रशंसा करेंगे और आपकी हेल्प करेंगे। आज आपके कामकाज में काफ़ी उपलब्धियां प्राप्त होंगी, महत्वपूर्ण लाभ देखने को मिलेंगे। जो कार्य अभी तक अधूरे थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। आज आपको कई जगहों से विशेष धन का लाभ होगा। अन्य कार्यों की अपेक्षा आज के दिन विशेष रहेगा। धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी और कई जगहों से आज आपको विशेष कार्यों में उपलब्धियां प्राप्त होंगी। कारोबार का विस्तार कर सकते हैं। आज आपको उच्च अधिकारियों का सपोर्ट प्राप्त होगा। बड़ी कंपनी से ऑफर आ सकते हैं। कन्या राशि के जातकों धन की स्थिति मजबूत रहेगी। करियर में आपको नई जॉब लगने की संभावना बन रही है। नई जॉब यानी कि जिस नौकरी के लिए अभी तक जो आप परेशान थे या फिर तलाश कर रहे थे, वो आपके सपने पूरे होंगे, साकार पूरे होंगे। तो स्थितियाँ काफ़ी बेहतर होगी और कई क्षेत्र ऐसे हैं जो आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा। यानी आज के दिन विशेष रहेगा। धन संपत्ति में तो लाभ होगा ही होगा, साथ ही साथ आज जो प्रयास करेंगे, जो मेहनत करेंगे, उसका उसमें सफलता प्राप्त होगी। करियर यानी कारोबार का और बिजनेस व्यापार का विस्तार करेंगे। और दूसरा यानी बड़ी जो खुशखबरी आपको प्राप्त होगी वो महत्वपूर्ण कोई डील के रूप में होगी। इस डील के फाइनल होने से आपके व्यापार में तेजी आएगी, आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे, धन की स्थिति मजबूत रहेगी। साथ ही साथ आज आपको रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा। कन्या राशि को आज कारोबार का विस्तार करेंगे, कारोबार में विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी, अच्छे कार्यों के लिए जाने जाएंगे। आज आपको कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा और आज आपको सफलताएं भी मिलेंगी। आज आपको सफलता कदम चूमेगी, रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा और साथ ही साथ आज ऋण कर्ज चुकाते नजर आएंगे। आज आप किसी से उधार लेने की नौबत भी आ सकती है, यानी कि धन की ज़रूरत पड़ सकती है। आज आपके धन खर्चों में थोड़ी कमी आएगी, बैंक बैलेंस बढ़ेगा।
कन्या राशि के आज तीसरा शुभ समाचार आपका रुका हुआ फंसा हुआ धन के रूप में मिलेगा। लॉटरी सट्टा से लाभ होगा, आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा, जमीन प्रॉपर्टी खरीद सकते, बेच सकते हैं और आमदनी के स्रोत को बढ़ा सकते हैं, धन के नए नए स्रोत आ सकते हैं सामने। कन्या राशि के जातकों आज आपको समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, सामाजिक प्रतिष्ठा में लोकप्रियता और आपके कामों से लोग खुश नजर आएंगे, खुशियां प्राप्त होंगी। आज आपको कामकाज के मामले में काफ़ी सफलता प्राप्त होगी और आज नए नए आयाम यानी कि छूते नजर आएंगे, नए नए सफलताएं प्राप्त करेंगे। साथ ही साथ पार्टनर के साथ अगर कारोबार कर रहे हैं तो पार्टनर में विशेष लाभ होगा। पार्टनर के साथ आपकी स्थिति काफ़ी मजबूत रहेगी, अच्छी स्थितियाँ रहेंगी। यानी आज धन की स्थिति मजबूत रहेगी, कारोबार की स्थिति मजबूत रहेगी, अन्य कार्यों से आपको विशेष लाभ होगा और कुछ ऐसे कार्य पूरे होंगे जो काफ़ी दिनों से आपके नहीं पूरे हो रहे थे, तो स्थितियाँ काफ़ी बेहतर होगी, कई कार्य पूरे होंगे और साथ ही साथ सफलता भी आपको मिलेगी। आज धन के साथ साथ व्यापार की स्थिति मजबूत रहेगी, कारोबार की स्थिति मजबूत रहेगी, कई महत्वपूर्ण फैसले और डिसीजन ले सकते हैं। कन्या राशि के जातकों आज आपको बैंक के क्षेत्र से भी आज आपको चौथा यानी खुशखबरी मिलेगी लोन के रूप में। इस लोन के मंजूर होने से आपकी आर्थिक स्थिति और वित्तीय मामलों में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। व्यापार में तेजी आएगी, व्यापार में उपलब्धियां प्राप्त होंगी, अच्छे कारोबार का विस्तार करेंगे तो महत्वपूर्ण लाभ मिलेंगे, महत्वपूर्ण आपको सफलताएं प्राप्त होंगी, अच्छे कारोबार का विस्तार करेंगे तो स्थितियाँ काफ़ी बेहतर होगी और साथ ही कई अन्य क्षेत्रों से विशेष लाभ होगा। जो कार्य अभी तक अभी के अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का आज के दिन मन बना सकते हैं। आज के दिन कन्या राशि को व्यापार में तेजी लाने के लिए कई महत्वपूर्ण आज आप आइडिया अपना सकते हैं। साथ ही साथ पुराने मित्रों का सहयोग भी प्राप्त होगा। आज आपको अपने घर परिवार में यानी पांचवा जो शुभ समाचार मिलेगा या खुशखबरी मिलेगी वो मिलेगा आज आपके जो अविवाहित जातक है उनके नए रिश्ते के रूप में नए शादी विवाह के लिए रिश्ते आ सकते हैं। साथ ही वैवाहिक जीवन में बनते नजर आएंगे, शुभ मंगल कार्य होंगे, मांगलिक कार्यक्रम होंगे, शादी विवाह का आयोजन होगा। घर में बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा, अनसुलझे मुद्दे सुलझेंगे, माता पिता के स्वास्थ्य में लाभ होगा, माता पिता का सहयोग प्राप्त होगा। कन्या राशि के अधूरे कार्यों को पूरा करने का मन बना सकते हैं, सपने साकार हो सकते हैं, मनचाहे मुरादे पूरे होंगे, गाड़ी वाहन की खरीदारी कर सकते हैं, जमीन प्रॉपर्टी बेचकर नए कारोबार का विस्तार करेंगे। साथ ही आज कुछ महत्वपूर्ण जो मानसिक चिंताएं थी वो आप दूर होंगी और महत्वपूर्ण डिसीजन ले सकते हैं। व्यापार में आप महत्वपूर्ण फैसले ले सकते हैं, डिसीजन ले सकते हैं। कोई फाइनेंशियल प्लानिंग करेंगे, हालांकि आप बड़े बुजुर्गों से सलाह लेकर ही कोई काम करें, कोई भी महत्वपूर्ण कदम उठाएं। कन्या राशि के जातकों आज का दिन विशेष रहेगा। आज आपके जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा और छठवां जो यानी खुशखबरी मिलेगी वो जीवन साथी से संतान को लेकर मिलेगी। संतान से बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी, संतान की कामयाबी से, संतान की तरक्की से और आपके जीवन साथी से अच्छे मधुर संबंध के रूप में तो स्थितियाँ काफ़ी बेहतर होगी। एक दूसरे के साथ लगाव और जुड़ाव बना के रखेंगे, आपसी तनाव खत्म होगा, आपसी मनमुटाव खत्म होगा, एक दूसरे के साथ काफ़ी अच्छे रिश्ते और मजबूत स्थिति रहेंगे तो काफ़ी बेहतर होगा। आज के दिन कन्या राशि को आज आपको अपने जीवन साथी के साथ शॉपिंग कर सकते हैं, कुछ ज्वेलरी या सोने चांदी की खरीदारी कर सकते हैं, उनके साथ घूमने फिरने जा सकते हैं। तो आज के दिन विशेष रहेगा। आज अच्छे लाभ के योग बनेंगे, अच्छे कारोबार का विस्तार करेंगे, साथ ही साथ धन की स्थिति मजबूत रहेगी, व्यापार की स्थिति मजबूत रहेगी और कई अन्य क्षेत्रों से विशेष लाभ होगा। जो कारोबार आपके अधूरे पड़े थे उन्हें पूरा करने का प्रयास भी करेंगे।
कन्या राशि के जातकों, आज आपको यानी कि कामकाज के क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी, साथ ही प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी और साथ में जो बड़ी खुशखबरी होगी वो लव लाइफ के रूप में मिलेगी। लव पार्टनर कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ काफ़ी अच्छे रिश्ते और मजबूत रिश्ते रहेंगे, तो जुड़ाव लगाव बना के रखेंगे तो अच्छे रहेंगे। साथ ही आज शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं, घूमने फिरने जा सकते हैं और आज आपसी जो मनमुटाव था वो खत्म होगा, प्रेम संबंध में प्रगाढ़ता आएगी। धन ऐश्वर्य में आज वृद्धि होगी, संपत्ति के मामले में काफ़ी लकी रहेंगे, जमीन प्रॉपर्टी के मामले में काफ़ी लकी रहेंगे। व्यापार और कारोबार के क्षेत्र में आज आपका अच्छा खासा जलवा यानी दबदबा रहेगा, कोई महत्वपूर्ण डील फाइनल होगी। साथ ही आठवीं बड़ी खुशखबरी यहाँ पर शिक्षा के क्षेत्र में मिलेगी। शिक्षा में उचित यानी कि आज कोई रिजल्ट, जिस रिजल्ट का बेसब्री से इंतजार था वो रिजल्ट आपके पक्ष में आएगा। शिक्षा के क्षेत्र में सुधार होगा, कंपटीशन और प्रतियोगी परीक्षा में लाभ होगा। आज आपके पढ़ाई का क्षेत्र काफ़ी बेहतर होगा। आज आपका पढ़ाई लिखाई पर काफ़ी मन लगेगा, तो आज के दिन विशेष रहेगा। आज आपको कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा, कुछ अन्य कार्यों से विशेष लाभ होगा। जो कार्य अभी तक अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। आज आपको सफलताओं के एक नए आयाम को छुएंगे। साथ ही स्वास्थ्य बेहतर होगा, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से दूर यानी कि मुक्ति मिलेगी। अभी तक जो स्किन समस्याएं या फिर कोई पेट की समस्याएं थी उसे में अब राहत मिलेगी, क्योंकि अभी गर्मियों का मौसम चल रहा है, इसलिए कन्या राशि के तो खान पीन की चीज़ों में ध्यान रखें। बाहर यानी बिल्कुल ना खाएं पिएं, धूप में बिल्कुल भी ना निकलें। कन्या राशि के जातकों अगर परहेज करें तो ज़्यादा बेहतर होगा, स्वस्थ से काफ़ी फिट रहेंगे। आज आप किसी को लेन देन कर सकते हैं, हालांकि किसी को उधार कर्जा ना दें, किसी से बहसबाजी न करें और किसी से भी आज लड़ाई झगड़े से दूरी बनाए रखें, तो कन्या राशि को आज के दिन काफ़ी बेहतर और अच्छा रहने वाला है। आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर यानी कि नीला और भाग्य साथ निभा रहा आपका तकरीबन यानी कि 93%। तो दोस्तों जाते थे वेट के जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। जय शनिदेव।